भी क्वांटिटी की मैक्सिमम वैल्यू कब आएगी और मिनिमम वैल्यू कब आएगी, ठीक है। अब इसको थोड़ा समझने से पहले मैं ना एक ग्राफ प्लॉट करता हूँ जिससे आपको जल्दी समझ आए। सपोज मेरे पास दो क्वांटिटी है, एक क्वांटिटी मैं ले लेता हूँ कि हमारे पास y और दूसरी क्वांटिटी x। तो बेसिकली जो y है वो x पे डिपेंड कर रहा है, एक क्वांटिटी दूसरे पे डिपेंड करेगी। यदि डिपेंड करेगी तो मैं इस y और x के साथ एक ग्राफ प्लॉट कर सकता हूँ। सपोज वो रैंडम सा ग्राफ कुछ ऐसा आया है, ठीक है, वो रैंडम सा ग्राफ कुछ ऐसा है हमारे पास, दिख रहा है आपको। ये मैंने एक रैंडम सा ग्राफ बनाया है। तो इस मतलब ये एक इस एक्स में मैंने y ले लिया, इधर x ले लिया, यानी कि x change होने पे y भी चेंज हो रहा है। कोई रिलेशन होगा जो हम पता नहीं। अब हमें ये चाहिए कि भाई y की मैक्सिमम वैल्यू कितनी है, y की क्या चाहिए हमें कि y की मैक्सिमम वैल्यू कितनी है, या बोला जाए कि y की मिनिमम वैल्यू क्या है। इन दोनों चीज़ों पे हम आते हैं दोबारा, ठीक है। थोड़ा ग्राफ पे फोकस करके देखो मैक्सिमम कहाँ दिख रहा है और कहाँ क्या मिनिमम दिख रहा है। सबसे पहले हम आते हैं, ग्राफ उतना स्मूथ नहीं बना तो कोई बात नहीं। अब इधर कहाँ हो, ये वो चीज़ है, ये ग्राफ देखो यहाँ से लगा के इधर से स्टार्ट करो, आप देखना जैसे आप आगे जा रहे हो ना वैल्यू बढ़ रही है, यहाँ आने के बाद वैल्यू घटनी शुरू हो जाती है, यानी कि यहाँ तक बढ़ती है फिर घटती है। तो इस रीजन में, इस छोटे से पार्ट में बात करूँ, इस पार्ट में ये वैल्यू मैक्सिमम है। अच्छा, यहाँ पे यदि मैं गलती से एक टेंजेंट ड्रॉ करता हूँ तो टेंजेंट कैसे दिखेगी, टेंजेंट एकदम फ्लैट आएगी, पैरेलल टू एक्स एक्सिस आएगी, तो टेंजेंट यहाँ एकदम एक्स एक्सिस के पैरेलल फ्लैट आएगी। सिमिलरली यहाँ देखो पार्ट में यहाँ बात कर रहा हूँ, ये भी अपने रीजन के अंदर मैक्सिमम वैल्यू है। आप देखो इस रीजन में यहाँ से आप चलना शुरू करो, वैल्यू बढ़ रही है और यहाँ पे मैक्सिमम होती है फिर घटती है। यहाँ पे यदि मैं टेंजेंट अगेन ड्रॉ करता हूँ तो ये फ्लैट आ रही है एक्स एक्सिस के पैरेलल, तो यहाँ भी मेरे पास स्लोप ज़ीरो आ रही है। यहाँ पे आ जाओ, ये वैल्यू देखो इससे पहले यहाँ से देखो वैल्यू घट रही घट रही, यहाँ मिनिमम फिर बढ़ती है, तो ये अपने रीजन की मिनिमम वैल्यू है। तो यहाँ पे भी स्लोप मैं टेंजेंट ड्रॉ करूँगा तो एकदम एक्स एक्सिस के पैरेलल आएगा, यानी कि यहाँ भी स्लोप ज़ीरो है। तो कहीं ना कहीं इस छोटे से एग्जांपल से ये पता लग रहा है कि मुझे नहीं पता मैक्सिमा कहाँ होगा minima कहाँ होगा, लेकिन जहाँ भी होगा कम से कम वहाँ पे स्लोप ज़ीरो होगी, यानी कि उस फंक्शन का डिफरेंशिएशन क्या होगा, ज़ीरो होगा। यानी कि मैं ये बोल सकता हूँ यदि y की मैक्सिमम वैल्यू चाहिए तो मैं y को यदि डिफरेंशिएट करूँगा, y यदि x पे डिपेंड कर रहा था x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करूँगा, ये जहाँ ज़ीरो आएगा वहीं पे या तो मैक्सिमम आएगा minima आएगा। ये सपोज डिफरेंशिएट करूँगा तो एक नया फंक्शन मिलेगा, मैं इसे y dash लिख देता हूँ। अब y dash भी x का फंक्शन होगा, ठीक है, x के साथ अलग अलग। तो ये x की कुछ वैल्यूज है जो पुट करोगे तो आपको क्या मिलेगा, सपोज मैं मान लेता हूँ इसे x one, x two, x three, तो इस y dash के अंदर x one, x two, x three put करो तो क्या आएगा, ज़ीरो। तो इन वैल्यूज़ पे या तो मैक्सिमा एग्जिस्ट करेगा या minima. अभी मैंने मैक्सिमम वैल्यू नहीं बोला, इन वैल्यूज़ पे मैक्सिमा एग्जिस्ट करेगा या minima एग्जिस्ट करेगा। एक्चुअल वैल्यू तो हमें y चाहिए ना, तो मैं ये तो मुझे पता करना था कि एक्स वन पता चल जाएगा तो इस मोमेंट का वाई वन पता चल जाएगा, क्यों एक्स और वाई में रिलेशन तो पता है, तो वाई वन पता चल जाएगा। एक्स टू पता चल जाएगा तो इस पे वाई टू भी पता चल जाएगा। सिमिलरली एक्स थ्री से मैं वाई थ्री निकाल सकता हूँ, ठीक है। तो मुझे सबसे पहले तो ये पता करना था ना कि एक्स की कौन सी वैल्यू पे मुझे मैक्सिमा दिखने वाला है या minima दिखने वाला है। तो कहीं ना कहीं मैं क्या करने वाला हूँ, डिफरेंशिएट करने वाला हूँ और डिफरेंशिएट करके उसे ज़ीरो के इक्वल पुट करने वाला हूँ। यहाँ दो वर्ड यूज़ होते हैं, एक होता है लोकल, एक होता है ग्लोबल। इस बात को भी आराम से समझ लेना। वैसे मैथमेटिक्स में अगेन मैं बोल रहा हूँ, आप डिटेल में बहुत बातें करोगे, बट फिर भी ये दो वर्ड तो आपको अभी से ही पता होना चाहिए। लोकल और मैक्सिमा का मतलब, लोकल और ग्लोबल का मतलब, यदि मैं बोल रहा हूँ कि लोकल मैक्सिमा है या लोकल minima, यानी कि वो उस जगह के आसपास की वैल्यू के रिस्पेक्ट में मैक्सिमा है या उस जगह के आसपास की वैल्यू में minima है। लेकिन जब मैं बात करता हूँ ग्लोबल की, तो जो पूरा ग्राफ है उस पूरे ग्राफ में उससे बड़ी वैल्यू नहीं। जैसे अभी के लिए मैं बात करूँ तो इससे बड़ी वैल्यू तो कोई है ही नहीं ना, जितना मैंने ग्राफ बनाया इससे बड़ी वैल्यू कोई नहीं है ना। तो ये मेरे पास है ग्लोबल मैक्सिमा। जब इसकी बात करूँगा तो ये मेरे पास लोकल मैक्सिमा है, ये ग्लोबल नहीं है क्योंकि इससे बड़ी वैल्यू एग्जिस्ट कर रही है। सिमिलरली इस पे जब आता हूँ तो ये वाला ग्राफ यदि मेरा नीचे तक जा रहा है, यानी कि इस पॉइंट के नीचे तक जा रहा है, तो इससे छोटी वैल्यू एग्जिस्ट कर रही है, तो ये मेरे पास लोकल minima रहेगा। लेकिन ग्राफ में कहीं भी इससे छोटी वैल्यू नहीं है तो ये लोकल minima नहीं होगा, ये मेरे पास ग्लोबल minima, यानी ग्राफ यदि सपोज ऐसा होता, तो इससे छोटी वैल्यू तो कहीं आ ही नहीं रही है, तो ये मेरे पास ग्लोबल minima होगा। और यही चीज़ ऐसे कर दूँ मैं तो, तो ये वैल्यू छोटी है इससे, तो फिर यही वाला minima लोकल बन जाएगा। तो आपको छोटा सा local minima, global maxima, global minima, ये आपको हल्का सा एहसास हो गया होगा। और डिटेल में देखते हैं कि इसे एग्जैक्टली कैसे निकालते हैं, मतलब एग्जैक्टली अपन प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करेंगे। ठीक, अच्छा अब देखते हैं कि भाई अपन प्रॉब्लम एग्जैक्टली सॉल्व कैसे करेंगे मैक्सिमा और minima पे। ठीक है, यदि मेरे पास एक जो y है, it is a function of x, किसका फंक्शन है, x का, और मुझे चाहिए कि y की मिनिमम वैल्यू क्या है या y की मैक्सिमम वैल्यू क्या है। मैक्सिमम वैल्यू के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए और मिनिमम वैल्यू के बारे में भी इंफॉर्मेशन चाहिए। इस टाइप की सिचुएशन होगी तो क्या करेंगे, तो वहाँ पे कुछ स्टेप्स होंगे जो अपन सीधा लिखते हैं। सबसे पहला काम हम करेंगे कि y को एक बार डिफ्रेंशिएट करेंगे, y dash यानी कि f dash x की बात कर रहा हूँ। उसके लिए क्या करना पड़ेगा, मुझे y को डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा x के रिस्पेक्ट में। ठीक है, अब यहाँ पे एक इक्वेशन आएगी जब आप y को x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करोगे, जिसे मैं बोलूँगा first derivative of f x या फर्स्ट डेरिवेटिव ऑफ y। तो ये मेरा स्टेप वन होगा। ठीक है, और फिर अपन स्टेप टू के अंदर क्या करेंगे, ये जो y dash आया है यानी कि एफ डैश एक्स आया है, ये जो इक्वेशन है ये, इस इक्वेशन को मैं ज़ीरो के इक्वेट पुट करूँगा। जैसे ही मैं इसको ज़ीरो के इक्वल पुट करूँगा, इस इक्वेशन की कुछ वैल्यूज आएगी, यहाँ पे कुछ वैल्यूज आएगी एक्स की। यदि वो एफ डैश एक्स ये जो नई इक्वेशन बनेगी उसमें मैक्सिमम पावर वन होगी तो एक्स की एक वैल्यू आएगी, एक्स स्क्वायर होगा तो दो वैल्यू आएगी, एक्स क्यूब होगा तो तीन वैल्यू आएगी। इस तरीके से एक्स की कुछ वैल्यू हो सकता है एक भी ना आए, वो सब सिचुएशन देखनी पड़ेगी। तो मान लेता हूँ कुछ वैल्यूज आ रही है, उन वैल्यूज़ को मैं बोल रहा हूँ x one, x two, x three and so on, इस तरीके से कुछ आएगी। सपोज वो एक भी हो सकती है, तीन भी हो सकती है, ज़्यादा भी हो सकती है। तो ये स्टेप वन के बाद में ये स्टेप टू। अच्छा, ये जो वैल्यूज आई है x one, x two, x three, अब मेरे को एटलीस्ट इतना तो पता लग गया कि यही वो वैल्यूज है जिन पे या तो मैक्सिमम आएगा या minima. यानी कि यदि मैं एक्स वन की वैल्यू को ऊपर y में पुट करूँ, यहाँ पे x की जगह यहाँ एफ एक्स के अंदर x की जगह यदि मैं एक्स वन लिख दूंगा तो या तो y की वैल्यू मैक्सिमम आएगी या मिनिमम आएगी। सिमिलरली एक्स टू रखूँगा तो या तो मैक्सिमम मिलेगा मिनिमम। तो इन वैल्यूज़ को यहाँ एफ एक्स में रखेंगे तभी मुझे y की मिनिमम या मैक्सिमम मिलेगी। अभी मुझे ये अब तक कंफर्म नहीं हुआ कि किस पे मैक्सिमम और किस पे मिनिमम, लेकिन एटलीस्ट इतना पता लग गया स्टेप वन और टू से कि इन वैल्यूज़ पे ही मैक्सिमम या minima आएगा। अब कई बार क्या होता है कि यहाँ पे इतनी सारी वैल्यूज आने के बजाय एक ही वैल्यू आती है और वो पूछता है मैक्सिमा कितना होगा, तो ऑफकोर्स उस पर मैक्सिमम होगा तभी पूछ रहा होगा। तो इस तरीके से हम कई बार थोड़ा शॉर्टकट भी जा सकते हैं। एक ही वैल्यू आ रही है और वो बोल रहा है minima कितना हो, तो हो सकता है उस पर minima ही आ रहा होगा, तो आगे चेक करने की भी ज़रूरत नहीं होती। बट फिर भी वो वो एक एक तो आपसे तुक्का जैसी बात कर रहा हूँ मैं, वो अप्रोच बढ़िया नहीं। एक्चुअल में हम क्या करेंगे पता करने के लिए, हम जाएंगे स्टेप थ्री पे। स्टेप थ्री में मैं दोबारा यहाँ से जो स्टेप वन से जो आंसर आया ना उसको दोबारा डिफ्रेंशिएट करूँगा। वाई डबल डैश की बात कर रहा हूँ मैं, double derivative of f x, ठीक है। यहाँ थोड़ा सा ध्यान रखना, कुछ लोग क्या करते हैं ये वैल्यूज पुट करने के बाद में उसको डिफ्रेंशिएट करें। भाई इसको पुट आप कर दोगे यहाँ पे वाई डैश में तब तो वैल्यू ज़ीरो आ जाएगी, इन्हीं वैल्यूज पे तो एफ वाई डैश ज़ीरो है ना, तो इनको पुट करके बाद में डिफ्रेंशिएट नहीं करना। बिना पुट के जो इक्वेशन थी ना ये वाई डैश जो आई थी उसको एक बार और डिफ्रेंशिएट करना है। अब एक बार और डिफ्रेंशिएट करोगे तो फिर से एक नई इक्वेशन आएगी जिसमें बोल रहा हूँ वाई डैश या एफ डबल डैश एक्स। अब इन इस डबल वाले इक्वेशन के अंदर इनको मैं पुट करूँगा, यानी मैं वन बाय वन सबको चेक करके देख रहा हूँ। सपोज पहले मैंने एक्स वन को पुट किया तो पॉसिबिलिटीज़ क्या बनती है, पॉसिबिलिटीज़ बनती है या तो हमारे पास वो वैल्यू आ जाए पॉजिटिव, किसको एक्स वन को इसी डबल वाली इक्वेशन, डबल डिफरेंशियल वाली इक्वेशन पुट करने पे। दूसरी पॉसिबिलिटी क्या बनती है कि हो सकता है आंसर आ जाए नेगेटिव, आ जाएगा। यदि आंसर पॉजिटिव आ रहा है, क्या आ रहा है आंसर पॉजिटिव, तो आप गारंटी ले सकते हो कि एक्स वन पुट करने पे minima मिलेगा। क्या मिलेगा, minima. कहाँ पुट करना है, पुट तो हमेशा वहीं करना है y में, यानी कि y is equal to F, या x की जगह एक्स वन पुट करोगे तो ये y क्या आ जाएगा, मिनिमम आएगा। बढ़िया। यदि आपने डबल वाले में पुट करने पे आंसर नेगेटिव आ गया तो आप बोलोगे कि एक्स वन पे मैक्सिमा एग्जिस्ट करेगा।
क्या एग्जिस्ट करेगा? मैक्सिमम। और मैक्सिमम वैल्यू कितनी होगी वो इधर से नहीं पता लगेगा, मैक्सिमम वैल्यू तो हमेशा y से ही पता लगेगा, यानी एफ एक्स से ही पता लगेगा। वहाँ एक्स वन पुट करोगे तो y की वैल्यू ऑटोमेटिकली मैक्सिमम बन जाएगी। तो जिस तरीके से मैंने एक्स वन को चेक किया, वैसे आप एक्स टू को इस इक्वेशन पुट करोगे, एक्स थ्री को भी इस इक्वेशन पुट करोगे, तो जितनी भी यहाँ वैल्यूज आ रही है सेकेंड स्टेप में, उन सबको थर्ड स्टेप के अंदर आप चेक करोगे कि इन पे मैक्सिमम आएगा कि minima. अच्छा, एक और चीज़ आप ध्यान रखना, इनको जब आप एक सीक्वेंस ऑर्डर वाइज अरेंज कर दो, मैक्सिमम टू मिनिमम या मिनिमम टू मैक्सिमम, तो अल्टरनेट वैल्यूज़ पे हमेशा मैक्सिमम और minima आता है। यानी एक मैक्सिमम आ गया तो अगला हंड्रेड परसेंट minima ही आएगा। ऐसा नहीं हो सकता कि ये मैक्सिमम फिर एक मैक्सिमम फिर मैक्सिमम, ठीक, दो लगातार मैक्सिमा या minima नहीं आ सकते, हमेशा alternate maxima and minima exist करते हैं। तो इन वैल्यूज़ को यदि आप एक सीक्वेंस में अरेंज कर देते हो इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग ऑर्डर में, तो आप एक को चेक करने के बाद नेक्स्ट को चेक करने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, फिर आप सारे सीक्वेंस वाइज बता सकते हो। यदि पहला मैक्सिमा आएगा तो आप नेक्स्ट बोल दोगे minima आएगा, फिर दोबारा मैक्सिमा आएगा, तो हमेशा alternate maximum and minima exist करते हैं। तो ये पूरा प्रोसीजर आप दोबारा समझ लेना। जो गिवन फंक्शन है उसको सबसे पहले मैंने एक बार डिफ्रेंशिएट किया है, डिफ्रेंशिएशन को ज़ीरो के इक्वल पुट किया है, कुछ वैल्यूज आई है, इन वैल्यूज़ पे मैक्सिमा होगा या minima होगा अभी कंफर्म नहीं है, इसलिए एक बार और डिफ्रेंशिएट करते हैं, उनमें रख के चेक करते हैं। पॉजिटिव आने पे minima होगा और नेगेटिव आएगा तो अच्छा यहाँ कुछ पॉजिटिव वैल्यू आएगी और कुछ लोग बोलेंगे अच्छा सब यही मेरी मैक्सिमम वैल्यू नहीं। यहाँ आप एफ डबल डैश में पुट करने पे जो नंबर आएगा वो आपके लिए किसी काम का नहीं, सिर्फ साइन काम का है कि पॉजिटिव नंबर आ रहा है कि नेगेटिव आ रहा है। एग्जैक्ट वैल्यू के लिए आपको दोबारा मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू के लिए एफ एक्स में ही जाना पड़ेगा, यहाँ से आपको कुछ नहीं मिलेगा, ठीक है, ये ध्यान रखना। अब एक बहुत ही प्यारा सा एग्जाम्पल करते हैं, तुरंत आपको एहसास हो जाएगा कि मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ, ठीक है। जैसे मैं लिखता हूँ कि मेरे पास ये लो एक बहुत ही प्यारा सा एग्जाम्पल कि हमारे पास एक कोई फंक्शन है एक्स, एक्स एक फंक्शन है टाइम का, एक्स किसका फंक्शन है, एक्स मेरे पास x is a function of t, t कुछ भी हो सकता है, टाइम भी हो सकता है, कुछ और भी हो सकता है, हमें नहीं पता। और वो इस तरीके से इक्वेशन है, क्या गिवन है, t cube minus three t square plus six. और अब आपसे मैं बोलूँ कि ये काम करो भाई, x की मैक्सिमम वैल्यू बताओ और एक्स की मिनिमम वैल्यू बताओ। समझ रहे हैं ना बात को? तो हम क्या करेंगे, वन बाय वन अपने जो स्टैंडर्ड स्टेप है उन पे आते हैं दोबारा। सबसे पहला काम होता है कि इसको एक बार डिफ्रेंशिएट करो। तो मैं एक्स डैश की बात करूँगा, इसको डिफ्रेंशिएट करूँ तो क्या आएगा, ये आएगा थ्री टी स्क्वायर माइनस का सिक्स टी और सिक्स का डिफ्रेंशिएशन ज़ीरो, ये आएगा। इसे मैं ऐसा भी लिख सकता हूँ, थ्री टी कॉमन ले लेता हूँ तो क्या बन जाएगा ये मेरे पास टी माइनस टू, ये बनेगा। अब स्टेप टू क्या था, स्टेप टू था कि एक्स डैश को ज़ीरो के इक्वल पुट करना है, तो three t t minus two, इसको जैसे ही ज़ीरो के इक्वल पुट करूँगा यहाँ से टी की दो वैल्यू आएगी, ठीक है, कि या तो मेरे पास जो टी है वो ज़ीरो होगा, क्योंकि टी के ज़ीरो होते ही इधर से देखो टी ज़ीरो होते ही पूरा ज़ीरो हो जाएगा, या टी की वैल्यू टू आने पे ज़ीरो होगा, तो यहाँ से दो वैल्यू आएगी, तो एक मैक्सिमम होगा एक मिनिमम होगा, ठीक है। अब मैक्सिमम minima के लिए दोबारा से एक काम करते हैं, किस पे मैक्सिमम होगा किस पे मिनिमम होगा वो चेक करते हैं। तो उसके लिए मैं एक काम करता हूँ, इनको एक बार और डिफरेंशिएट करता हूँ, तो आएगा x double dash. X double dash क्या आएगा, क्या बोला, एक्स वाली यहाँ से नहीं करना, इधर से करना है, तो इस इक्वेशन को दोबारा डिफरेंशिएट कर रहे हैं, ठीक है। ये बनेगा सिक्स टी माइनस सिक्स, इसे लिख सकता हूँ सिक्स टी माइनस वन। अब ये जो दो वैल्यूज है इनको मुझे चेक करना है, कौन सी दो वैल्यू को, ज़ीरो को और टू को, किन पे क्या आ रहा है। तो मैं काम कर रहा हूँ एक्स डबल डैश के अंदर ज़ीरो पुट करता हूँ, देखो क्या आ रहा है, six zero minus one minus six. बस आप ये सिक्स मेरे लिए किसी काम का नहीं, सिर्फ ये देखना साइन क्या आ रहा है, ये नेगेटिव आ रहा है, नेगेटिव आ रहा है, इसका मतलब आपके पास at x is equal to zero, x sorry t is equal to zero, at t is equal to zero x is basically maximum. तो आप ज़ीरो पुट कर दो, x की मैक्सिमम वैल्यू आ जाएगी। अब x की वैल्यू, x की इक्वेशन क्या थी, दोबारा आते हैं, इक्वेशन थी t cube minus three t square plus six, three t square plus six, zero put करो, ज़ीरो पुट करते कितना आ रहा है, सिक्स आ रहा है, तो यही हमारे पास मैक्सिमम वैल्यू है।
अच्छा ज़ीरो पे मैक्सिमा है तो टू पे minima होगा, तो आप एक्स वैल्यू जैसे ही टू पुट करोगे आपको एक्स की मिनिमम वैल्यू मिल जाएगी। फिर भी किसी को डाउट है तो आप चेक कर लो, जैसे यहाँ टू पुट करूँगा two minus one one multiply six plus का सिक्स, प्लस मीन्स minima. अब यहाँ टू पुट करो तो टू का क्यूब आपके पास eight minus three multiply by four twelve plus six, कितना आ रहा है ये वैल्यू चेक करो। ये वैल्यू हमारे पास आ गई माइनस का फोर प्लस का सिक्स यानी कि प्लस का टू, ये आ रही है। तो ये वैल्यू आ रही है हमारे पास प्लस टू, तो प्लस टू एक्स की मिनिमम वैल्यू है, एक्स की मिनिमम वैल्यू है और सिक्स हमारे पास मैक्सिमम वैल्यू है। तो I hope कि आपको पूरा प्रोसीजर समझ में आया। मैं एक बार दोबारा शॉर्ट में दोबारा बता देता हूँ क्या किया अपन ने। जो फंक्शन गिवन है उसको एक बार डिफरेंशिएट किया, दूसरे स्टेप में उसे ज़ीरो के इक्वल पुट किया, कुछ वैल्यूज आई, इन वैल्यूज पे आइदर minima और मैक्सिमा एग्जिस्ट करेगा। फिर डबल डिफरेंशिएट किया, डबल डिफरेंशिएशन के थ्रू मैंने चेक किया कि इसमें मैक्सिमा होगा कि minima, और वो चेक के लिए आप साइन देखते हो, आगे साइन क्या आ रहा है, नेगेटिव आ रहा है पॉजिटिव आ रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से हम पता करेंगे कि मैक्सिमा और minima कैसे निकालते हैं, बराबर है, ओके।